अचानक से मीठा खाने का मन कर जाए तो सोचना पड़ता है कि फटाफट में क्या बनाएं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत बहुत ही आसान और एकदम झटपट बनने वाले, सिंपल घर में रखे सामान से बनने वाले sooji ke laddu. बिल्कुल हलवाई जैसे दानेदार, क्रीमी, रिच, जो मुंह में जाते ही घुल जाएं, ऐसे rava laddu आज हम बनाएंगे, वो भी बिना चाशनी, बिना मावा, बिना मिल्क पाउडर, बिना किसी कंडेंस मिल्क यानी मिल्क मेड वगैरह के। तो चलिए शुरू करते हैं। आप सभी लोगों से निवेदन है, अगर आपको मेरी रेसिपीज और मेरी मेहनत पसंद आती हो और आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज आपके अपने चैनल CookwithParul को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बहुत ही स्वादिष्ट और सॉफ्ट sooji ke laddu बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ली है एक कप सूजी। मेजरमेंट के लिए ना कोई भी घर की कटोरी या कोई भी चाय वाला कप सेट कर लीजिए, उस अनुसार आप पूरा मेजरमेंट ले लीजिए, आपको बिल्कुल परेशानी नहीं होगी। तो यहाँ पर एक कप में वजन से बोलूं तो लगभग 200 ग्राम मैंने सूजी ली है। सूजी सिंपल जो बॉम्बे रवा होता है नॉर्मल वाला, बस हमें वही चाहिए, फाइन वाला हो तो वो भी चलेगा। तो एक बड़े बर्तन में सबसे पहले हम एक कप सूजी ले लेंगे और यहाँ मैंने लिया है आधा कप दूध। सिंपल रूम टेम्परेचर पर है, ना गर्म ना ठंडा। तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध डालेंगे और बिल्कुल बढ़िया से इसका एक सॉफ्ट डो लगाएंगे, यानी मुलायम आटा लगाएंगे, लेकिन हल्के हाथ से, बहुत जोर जोर से नहीं मसलेंगे, बिल्कुल हल्के हाथ से। अब दूध कितना लगेगा ये डिपेंड करेगा आपने जो सूजी ली है वो कितनी मोटी है कितनी पतली है उस हिसाब से। तो ये आधा कप दूध मैंने पूरा डाल दिया है, अच्छे से कीजिए मिक्स। अब देखिए यहाँ पर मैं लगा रही हूँ एक ट्रिक। ये मैंने ली है दूध की मलाई। दूध उबालते हैं ना और ठंडा हो जाने के बाद जो दूध के ऊपर मलाई आ जाती है, मिल्क क्रीम, तो ये मैंने वो ली है। ये मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच। आप डालकर देखिएगा, आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी ना किसी मावा की ना किसी मिल्क पाउडर की। इतने टेस्टी इसमें मावे जैसे लड्डू का टेस्ट आएगा कि मजा आ जाएगा, मुंह में घुल जाएंगे। रिच और क्रीमी हमारे rava laddu तैयार होंगे। मलाई डालना पूरी तरह से आपकी चॉइस है, अगर आप नहीं डालना चाहे तो उसके बगैर भी सिंपल दूध से आप आटा गूंथ कर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके का चिपचिपा गीला आटा लगाना है, क्योंकि अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा सख्त लगा देंगे तो रेस्ट के बाद सूजी और ज्यादा सख्त हो जाएगी। जो दूध इसमें डाला है वो अब्सॉर्ब कर लेगी, इसलिए थोड़ा गीला लगाएंगे तो जो कंसिस्टेंसी है डो की वो परफेक्ट रहेगी, मुलायम। इसको मैं रख रही हूँ दस से पंद्रह मिनट के लिए सेट होने के लिए। दस पंद्रह मिनट हो गए हैं तो चलिए हम अपने डो को भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए परफेक्ट, आप देख सकते हैं पहले कितना चिपचिपा था ना ये आटा, अभी आप देखिए बिल्कुल बढ़िया सूजी ने दूध को अब्सॉर्ब कर लिया है, एकदम सॉफ्ट लग रहा है ये आटा। बस बिल्कुल ऐसा होना चाहिए हमारी सूजी का मिक्स। अब यहाँ पर देखिए थोड़ा सा डाल लीजिए घी। ये लीजिए आटा हो गया है बिल्कुल स्मूथ, आप देख सकते हैं। इसमें से ना दो भाग कर लेते हैं बड़े बड़े। अब आप लीजिए एक चकला, इसको ग्रीस कर लीजिए और बेलन लीजिए, बेलन को भी इस तरह से घी लगाकर चिकना कर लें।
अब आप लीजिए एक लोई, जो भी हमने सूजी वाली लोई ली ना, ये देखिए। अब यहाँ पर बिल्कुल एकदम जैसे रोटी पराठा बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही पतला रोटी जैसा आप इसको बेल लें। और ये देखिए थिकनेस कुछ इस प्रकार की होनी चाहिए। मीडियम आप देख रहे हैं ना, बहुत ज्यादा पतला भी नहीं है, बहुत ज्यादा मोटा भी नहीं है, बिल्कुल ऐसा हमें इसको बेलना है। यहाँ पर मैंने गैस पर पहले ही एक तवा चढ़ा दिया था, तवे को लो मीडियम फ्लेम पर हल्का गर्म कर लिया था और हल्के गर्म तवे पर ये सूजी वाली रोटी हम इस प्रकार उठाएंगे, इस तरह तवे पर डालेंगे। और अब आप फ्लेम को कर दीजिए लो मीडियम, और लो मीडियम फ्लेम पर धीमी आंच पर रोटी को एकदम बढ़िया से सिकने देंगे, जिससे कि जो रोटी है उस पर ज्यादा डार्क स्पॉट ना आए, लेकिन सूजी हमारी बिल्कुल बढ़िया से पक जाए। अब अच्छा, ये जो तरीका है ये बिल्कुल अलग तरीका है। इसमें आपको जो सूजी को घंटों घंटों हमें भूनना पड़ता है rava laddu बनाने के लिए, बहुत सारा घी भी लग जाता है, वो कुछ जरूरत नहीं पड़ेगी। कम घी में, कम मेहनत में, बहुत ही आसानी से आप ये दानेदार rava laddu तैयार कर पाएंगे। तो जब तक हमारी ये सूजी की रोटी नीचे से सिक रही है, फटाफट से दूसरी रोटी भी बेलकर तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए नीचे से रोटी ऐसे घूम रही है, यानी कि नीचे से जो रोटी है वो सिक गई है। फ्लेम मैंने लो रखी हुई है, इसको अब हम पलट देंगे। वाह, बहुत बढ़िया। अच्छा, लड्डू हमें बहुत ज्यादा डार्क कलर के तो बनाने नहीं है, तो याद रखिए ज्यादा हाई फ्लेम पर इसको ना सेकिएगा, क्योंकि इस पर फिर स्पॉट आ जाएंगे ना। नीचे से भी हमारी रोटी अब देखिए घूम रही है, बिल्कुल बढ़िया से दोनों साइड से रोटी सिक गई है। इस स्टेज पर इस पर हम लगाएंगे घी, थोड़ा सा लगाइए इस तरह घी और एकदम बढ़िया से इस तरह स्प्रेड कर दीजिए, क्योंकि देखिए लड्डू बना रहे हैं तो लड्डू वगैरह का स्वाद तो मेन घी से ही होता है ना। तो वैसे भी इस लड्डू में बहुत ज्यादा घी हमारा लग नहीं रहा है, तो यहाँ पर रोटी पर बढ़िया से लगाइएगा घी। एक ट्रिक यहाँ पर हम करेंगे, आप लीजिए एक कोई नाइफ या फोक ले लीजिएगा इस तरीके का कांटा, और ना थोड़ा थोड़ा गैप पर इस तरह इसमें इस तरह प्रेस कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि रोटी अंदर तक जो दाना है सूजी का बिल्कुल बढ़िया से पक जाएगा, एकदम फूल कर सूजी बढ़िया तैयार होगी, पता ही नहीं चलेगा कि ये बिना सूजी भुने आपने लड्डू बनाए हैं। बिल्कुल बढ़िया से हमारी सूजी वाली रोटी सिक गई है। तो इस स्टेज पर जब इस प्यारा सा गोल्डन कलर आ जाए, बस इससे ज्यादा हम इसको बिल्कुल नहीं सेकेंगे, इसे निकालेंगे एक प्लेट पर। ये देखिए मैं बिल्कुल पास से आपको दिखा रही हूँ कितनी सुंदर लग रही है। बहुत ही कम समय लगता है और बिल्कुल इसी तरह हम दूसरी रोटी भी सेक लेंगे। और लीजिए हमारी दूसरी रोटी भी बिल्कुल तैयार है। दोनों ही रोटी को सबसे पहले पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। तो जब तक हमारी रोटियां हो रही हैं ठंडी, फटाफट देख लेते हैं एक छोटा सा स्टेप। यहाँ पर मैंने rava laddu को और भी ज्यादा स्वादिष्ट और क्रंची बनाने के लिए थोड़े से लिए हैं मेवा। तो ये मैंने लिया है लगभग दो बड़े चम्मच बारीक कटे हुए बादाम, एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ पिस्ता और दो बड़े चम्मच रफली कटे हुए काजू। पूरी तरह से ऑप्शनल है, आपकी चॉइस है, जो ड्राई फ्रूट्स आप डालना चाहें वो इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पर हम ड्राई फ्रूट्स ऐसे नहीं डालेंगे, हम लड्डू का स्वाद और बढ़ाएंगे। गैस पर रखिए एक तड़का पैन और फ्लेम को कर देंगे लो मीडियम। इसमें हम डालेंगे दो बड़ा चम्मच घी। दो बड़े चम्मच घी जैसे ही गर्म हो जाए इसमें मैं डाल रही हूँ हमारे बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स।
और बिल्कुल सिर्फ एक मिनट लो फ्लेम पर हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। बस ध्यान रखिए हाई फ्लेम पे मत कीजिएगा, जलने नहीं चाहिए ड्राई फ्रूट्स, वरना कड़वाहट पर आ जाएंगे। और बस गैस को अब कर देंगे बंद और इसको रखेंगे अलग। और ये लीजिए हमारी रोटियां दोनों बिल्कुल बढ़िया से ठंडी हो गई हैं। तो बस जब रोटियां इस तरह से ठंडी हो जाएं तो इसके हम कर लेंगे इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस। अब आप लीजिए एक ग्राइंडिंग जार और ग्राइंडिंग जार में हम ये सारे पीसेस रोटी के डाल देंगे। सबसे जरूरी पॉइंट, अगर आपने गलती से भी इसको गर्म में पीस दिया तो इसका पूरा आटा सा बन जाएगा, चिपक सा जाएगा। इसे याद रखिए, ये आपको तभी पीसना है जब रोटी पूरी तरह से ठंडी हो जाए, जिससे कि हम जब इसे पीसें तो इसका वापस से एकदम दानेदार चूरा तैयार हो। इसको हमें पल्स पर यानी रुक रुक कर दरदरा सा पीसना है, मतलब ऐसा कि बढ़िया दाना इसका तैयार हो। और ये लीजिए मैंने इसको पल्स पर रुक रुक कर बिल्कुल बढ़िया से पीस लिया है और ये देखिए कितना बढ़िया दाना पड़ा है। आप देख सकते हैं वापस सूजी सूजी की तरह से दानेदार बन गई और एकदम फूली फूली, मखमली और नरम। ये है फायदा इस तरह से लड्डू बनाने का, मेहनत कम स्वाद ज्यादा। और अपने सारे सूजी के मिक्स को हम निकाल लेंगे एक बड़े बर्तन में। एकदम फूला फूला नरम दाना हमारा तैयार हुआ है rava laddu के लिए। अब इसमें मैं डाल रही हूँ फ्लेवर के लिए आधा छोटी चम्मच इलायची पाउडर और ये मैंने ली है आधा कप देसी खांड। चीनी का बूरा होता है ना जो बाजार में मिलता है लड्डू वगैरह बनाने के लिए, बस ये देसी वाली खांड मैंने ली है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो चीनी का पाउडर भी डाल सकते हैं। चीनी लीजिए, मिक्सी में चलाइए और फाइन पाउडर घर में बना लीजिए, तो वो भी डाला जा सकता है। या फिर मिश्री हो तो मिश्री को क्रश करके उसका पाउडर बना लीजिए, तो वो डाल सकते हैं। अगर आपको चीनी नहीं डालनी है, गुड़ से बनाना है, तो आप इसे ऑर्गेनिक गुड़ के पाउडर आते हैं ना आजकल बाजार में बहुत इजीली पैकेट मिल जाते हैं, तो वो भी यूज कर सकते हैं। तो एक कप सूजी के अनुसार आधा कप खांड बिल्कुल परफेक्ट रहेगी। अगर आपको थोड़ा ज्यादा मीठा पसंद हो तो थोड़ी ज्यादा भी कर सकते हैं, या कम डालना चाहे तो थोड़ा कम भी चलेगा। rava laddu को और भी स्वादिष्ट बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़ा चम्मच भरकर नारियल का बुरादा यानी डेसिकेटेड कोकोनट। और अच्छा, अभी जो ड्राई फ्रूट्स हमने घी के साथ फ्राई करके रखे थे ना, वो सारे आप इसमें डाल दीजिए, बहुत बढ़िया इससे टेस्ट आएगा। और जो घी हमने इसमें डाला है ना, उसी से इसकी बाइंडिंग हो जाएगी। अब सब चीजों को बिल्कुल हल्के हाथ से करेंगे मिक्स। और ये देखिए मैंने सब चीजों को बिल्कुल बढ़िया से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं कि जो कंसिस्टेंसी, टेक्सचर एकदम परफेक्ट है। अगर मैं बांध रही हूँ तो देखिए बंध रहा है। अगर आपको यहाँ पर थोड़ा ज्यादा बिखरा बिखरा लगे तो थोड़ा सा घी या थोड़ा सा दूध की चींटे लगा करके आप बाइंड कर सकते हैं। आप लीजिए एक नींबू के साइज का पोर्शन और इस तरह से गोल हाथ से घुमाते हुए हम इसके बनाएंगे एकदम नरम सॉफ्ट क्रीमी हमारे दानेदार rava laddu. बिल्कुल आसान। जिस प्रोसेस से आज इसको बनाया है, एक बार तो आप मेरे कहने पे जरूर बनाइएगा, क्योंकि इसमें जो ये लड्डू बनते हैं ना, ऐसे हैं कि मुंह में डालेंगे ना एकदम घुल जाएंगे। ये देखिए कितने सुंदर लड्डू लग रहे हैं, एकदम हलवाई जैसे लड्डू बने हैं, बल्कि उससे भी बढ़िया। तो बस इसी तरह मीडियम साइज के अपने दानेदार rava laddu हम तैयार कर लेंगे और बना करके आप इसे पंद्रह दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में। ये बिल्कुल भी जल्दी खराब भी नहीं होंगे। और ये लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारे बहुत बहुत टेस्टी झटपट बनने वाले दानेदार rava laddu. आप इसकी लुकिंग देखकर ही समझ गए होंगे कि कितने स्वादिष्ट बने हैं, बहुत सुंदर बने हैं और बहुत ही टेस्टी। और ये देखिए लड्डू का टेक्सचर, कोई बोल सकता है कि ये आपने इतनी जल्दी और इतनी झटपट बनाए हैं? और ये देखिए, आप इसका एक एक दाना देख सकते हैं, एकदम फूला फूला, बहुत ही नरम होते हैं ये लड्डू, एकदम टेस्टी आपको इसमें फीलिंग आएगी और एकदम लगेगा जैसे मावा आपने डाला है। और इस तरह ना आप जब सर्व करेंगे तो बताइए, कोई बोल सकता है कि आपने इतनी झटपट घर में बनाए हैं? घर वाले भी तारीफ करेंगे, जरूर बनाकर खिलाइएगा। तो जब अचानक कर जाए मीठा खाने का मन तो अपने मन को मत मारिए, फटाफट बनाइए ये प्यारे प्यारे दानेदार rava laddu. जिस तरह से हमने बनाए हैं जरूर बनाइएगा, बहुत ही पसंद आएंगे आपके घर में सबको, बच्चे भी मांग मांग कर खाएंगे। जिस तरह से हमने इसको बनाया है, इसका दाना दाना एकदम सॉफ्ट है। परिवार में अगर किसी सदस्य को खाने की भी कोई दिक्कत है ना, वो भी ये लड्डू बहुत ही आसानी से एंजॉय कर सकते हैं क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। तो बस अब देर कैसी, आप भी जाइए किचन में, बनाइए और सबको दीजिए ये दानेदार rava laddu का मीठा सरप्राइज। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज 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 चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसी तरह मेरा इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को भी जरूर फॉलो करें और सभी रेसिपीज की डिटेल्स आप मेरी वेबसाइट CookwithParul dot com पर देख सकते हैं। Thank you for watching cook with parul. जय हिंद, जय भारत।